Hello everyone, welcome to another video this MS Tutorial course. तो यह part six of the series name कैसे किसी हेडर फोटो को MS Word में लगाया जा सकता है। पिछले पार्ट में हमने सीखा था कैसे हम किसी हेडर या फुटर को रिसाइज कर सकते हैं। उससे पहले हमने समझा इंसर्ट कैसे कर सकते हैं, हेडर फुटर को डिज़ाइन कैसे कर सकते हैं, लोगो कैसे लगा सकते हैं। अगर आपने वो नहीं देखा तो आप ज़रूर इस जो भी सीरीज़ है, ये हमारी सीरीज़ है, इसके बाकी पार्ट्स को ज़रूर देखो, तो आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग मिलेगी जो मैं अभी चीज़ करा रहा हूँ, अगर आपने नहीं देखा वो। तो इस पर्टिकुलर पार्ट में हम देखेंगे कि कैसे हम कैसे अगर हमने कोई हेडर फुटर लगाना है और उसे कैसे डिफरेंट लगा सकते हैं डिफरेंट पेजेस में। मतलब आपको मैंने शुरू में बताया था कि वैसे बाय डिफ़ॉल्ट क्या होता है, अगर आप पहले पेज पे कोई लोगो या कुछ भी आप हेडर लगाते हो, ओके, या फुटर लगाते हो, वो क्या होता है बाकी जो पेजेस होते हैं ना सेकंड थर्ड, वो उन पर भी सेम अप्लाई हो जाता है। आपको एक बार लगाया बाकी पर भी लग गया। पर ऐसी सिचुएशन हो सकती है कि आपको डिफरेंट डिफरेंट हेडर चाहिए डिफरेंट डिफरेंट पेजेस पर। तो अगर मैं थोड़ा बड़ा एग्जाम्पल दिखाता हूँ, पहले तो नॉर्मल जो मैंने अभी डिफ़ॉल्ट वाली बात की कि जो पहले पेज पे लगता है वही बाकी पेज पे लगता है, वो मैं बता देता हूँ आपको कि अगर हम डबल क्लिक करें, अभी मैंने हेडर पर डबल क्लिक किया इसमें जाने के लिए, हम इंसर्ट टैब पर जाकर इंसर्ट टूल के ऊपर जाकर पिक्चर पर जाएंगे एंड एक लोगो को लगा लेते हैं। ओके, इसको रैप टेक्स्ट करके टाइट कर देते हैं एंड इसको रिसाइज कर देते हैं किसी पॉइंट से, इसको ड्रैग करके ऊपर को, इस तरह मैंने इस पॉइंट को ऊपर को ड्रैग किया एंड इसको सेंटर में लाइन कर देते हैं यहाँ पर जाकर। ओके, इसको रिसाइज कर देते हैं, मैंने लास्ट वीडियो में बताया था, यहाँ से रूलर से पकड़ के ऊपर को खींच लेते हैं इसको थोड़ा, अब सही लग रहा है। अब ये देखो हेडर लग गया है, इसको थोड़ा ऐसे करते स्ट्रेच भी कर लेते हैं, थोड़ा बड़ा लगे हेडर हमारा। ओके, ये हमारा हेडर लग गया है। अगर आप देखोगे, अगर मैं इसको स्क्रॉल करूँ नीचे को, यही हेडर अब सेकंड पेज पेज पे शो हो रहा है, थर्ड पेज पे शो हो रहा है, यही हेडर फोर्थ पेज पे शो हो रहा है, सभी पेजेस पे सेम हेडर शो हो रहा है। हाँ, ये अच्छी बात भी है अगर आपको सेम हेडर चाहिए, बट आप ऐसी कोई सिचुएशन में आ सकते हो जहाँ पर आपको डिफरेंट हेडर चाहिए अलग अलग पेजेस पर। आप नहीं चाहते कि जो पहले पेज पे हेडर हो वो बाकी पेज पर भी शो हो, या आपको या आपको तीसरे पेज पे कोई और हेडर चाहिए, फिफ्थ पेज पे कोई और हेडर चाहिए, अगर आप ऐसा चाहते हो तो उस सिचुएशन में क्या करोगे? तो वही इस पर्टिकुलर वीडियो में हम सीखेंगे, पार्ट सिक्स में सीखेंगे। तो कैसे करेंगे हम डिफरेंट हेडर फोटो लगाएंगे डिफरेंट पेजेस पे। उसके लिए क्या करना है, आपको पहले डबल क्लिक करना है। काफ़ी चीज़ें हैं आप कर सकते हो डिफरेंट लगाने के लिए। आपको डबल क्लिक करना है अपने हेडर पे या फुटर पे जाकर, वहाँ पर आपको ये ऑप्शन दिखेंगे दो, यहाँ पर ऑप्शंस में जाकर दो ऑप्शन दिखेंगे, different first page, different odd and few pages. ये आपको पता होनी चाहिए अगर आप डिफरेंट लगाना चाहते हो। डिफरेंट फर्स्ट पेज का क्या मतलब है कि जो पहले पेज पे जो होगा ना हेडर, वो बाकी पेजेस से आप चाहो तो डिफरेंट लगा सकते हो। अगर इस पर आप क्लिक करें एंड यहाँ पर कुछ और लोगो, अभी ये हट गया, यहाँ पर मैं ऐसे करता हूँ कुछ लिख ही देता हूँ, टाइटल दे देता हूँ, डिज़ाइन पर जाकर डिज़ाइन को ले लेते हैं, यहाँ पर जाकर हेडर वाले ऑप्शन पर जाकर बिल्ट इन कोई डिज़ाइन ले लेते हैं, लाइक ये वाला। अब देखो मैंने क्या कौन सा ऑप्शन लगाया था, डिफरेंट फर्स्ट पेज पर क्लिक किया था। क्या मतलब था इसका कि जो पहले पेज पे हेडर है और जो बाकी सभी कंटिन्यूस पेज है, दो से लेके ऊपर तक जितने भी हैं, वो उनमें डिफरेंट होगा और इसमें डिफरेंट होगा। अगर हम डबल क्लिक करके नीचे आए, या फिर ऐसे करता हूँ, मैं चीज़ नहीं बताई थी, अगर आपको अगले पेज पे जाना है तो यहाँ पर भी आपको ऑप्शन मिलेगा नेविगेशन। अगर अगले हेडर या फुटर पे जाना है अगर आपको फुटर पर जाना है तो गो टू फुटर पर क्लिक करोगे। अगर ऊपर जाना है गो टू हेडर पर क्लिक करोगे। अगर आपको नेक्स्ट हेडर पर जाना है, अगले पेज के हेडर पर जाना है तो आप नेक्स्ट ये वाले ऑप्शन यहाँ पेज टूल ग्रुप पर नेविगेशन यहाँ पर जाकर नेक्स्ट पे क्लिक करना है आपको। ये वाली चीज़ मैं बताई नहीं थी तो इसमें क्लियर कर दिया मैंने। अगर आप अब देखोगे, अब पहले पेज पे जो हेडर था वो डिफरेंट था और बाकी पेजेस पे जो है हेडर वो डिफरेंट है। वो चीज़ इसलिए हुई क्योंकि हमने डिफरेंट फ़र्स्ट पेज किया था। तो वो चीज़ अगर आपके हेल्पफुल अगर आपका ऐसी सिचुएशन है जहाँ पर आपको पहला हेडर डिफरेंट रखना और बाकी सभी डिफरेंट बाकी सेम लग रखने और पहला बस डिफरेंट रखना है, समझ गए? तो वहाँ पर आप डिफरेंट फ़र्स्ट पेज यूज़ कर सकते हो, वहाँ पर ये चीज़ काम आती है। और यहाँ पर एक और आपको ऑप्शन मिलेगा, पहले अब इसको अनटिक कर देता हूँ। अभी सेम हेडर लग गया सब पे क्योंकि डिफरेंट है नहीं है फ़र्स्ट पेज पे। तो अगर आपको डिफरेंट चाहिए हेडर फुटर और इवन पेजेस पे, मतलब जो पहले जो और कौन से होते थे पेजेस वन थ्री फाइव और इवन टू फोर सिक्स एट आप क्या चाहते हो जो जैसे आपने अगर कोई बुक देखी है तो आपने वो नोटिस किया होगा कि जो उसके लेफ़्ट हैंड साइड वाले सभी पेजेस होते हैं उन पर कोई अलग सा डिज़ाइन होता है हेडर में या फुटर में, और उनके जो राइट हैंड से राइट हैंड वाले राइट हैंड साइड जो पेजेस होते हैं वो पर उनके जो लोगो होता है या कोई भी डिज़ाइन होता है हेडर फुटर में वो डिफरेंट होता है। तो आप ऐसी कोई सिचुएशन बनाना चाहते हो, अगर कोई बुक बना रहे हो तो वहाँ पर ही काम आएगा आपके। अब क्या करो, different odd and even pages पर क्लिक कर दो। अब क्या है, इसमें टोटल कितने पेजेस हैं, इसमें है टोटल पेजेस फोर, मतलब इसमें दो ओड पेजेस हैं, दो even pages, first and third odd page होगा एंड सेकंड और फोर्थ पेज इवन होगा। तो अब क्या कर सकते हैं, अब सेकंड पेज पर जाके कोई और लोगो लगा सकते हैं। तो यहाँ पर क्या करते हैं, एक नया लोगो ले लेते हैं। हम जाते हैं पिक्चर्स पर, मैं अपने इस चैनल का लोगो लगा रहा था यहाँ पर। इसको क्या करते हैं, रिसर्च कर देते हैं, मैं बताया हुआ पहले बहुत बार, इसको रैप टेक्स्ट पर जाकर टाइट कर देते हैं एंड इस तरह इसको ड्रैग कर लेते हैं थोड़ा ऊपर को। इसको थोड़ा क्या करते हैं, यहाँ पर जाकर ये रोटेशन वाले ऑप्शन पर जाकर इसको कर देते हैं फ्लिप वर्टिकल। मेरे ख्याल से मैंने फ्लिप वर्टिकल किया था, हाँ फ्लिप वर्टिकल करके मैंने इसको सही कर दिया। एंड इस लोगों को कहीं पर भी एडजस्ट कर लेते हैं, इसको यहाँ पर लगा लेते हैं। अब क्या चीज़ हुई है, नया क्या हुआ है, हमने टिक किया था जब हम यहाँ पर थे ऑप्शंस पर जाकर हमने different odd and even pages पर क्लिक किया था, मतलब पहले और तीसरे पेज पर ये वाला लोगो शो होगा, राइट, ओड पेज पर, और इवन पेजेस पर ये वाला लोगो शो होगा, देव अकेडमी वाला। अब देखो कि दूसरा पेज, ये तीसरा पेज, तीसरे पेज पर आप देखो ओड पेज पर वही आ रहा है जो पहले लगाया था, और इवन पेजेस पर ये आएगा। अगर मैं एक नया पेज बनाता हूँ, अब गैस करो कौन सा लोगो आएगा, लोगो कौन सा आएगा। अगर मैं अभी फोर्थ पेज है टोटल और यहाँ पर मैं अभी कंट्रोल एंटर करता हूँ एंड एक नया पेज बनाता हूँ तो कौन सा लोगो आएगा, अब सोचो।
पहले सोचो वो पेज नंबर कौन सा होगा जो नया आएगा, वो होगा फिफ्थ और फिफ्थ क्या एक और पेज नंबर है? इवन राइट और पेज नंबर है। तो और पेज नंबर पे कौन सा लोगो शो हो रहा है हमें? ये वाला वन थ्री पर ये शो हुआ तो मतलब ऑब्वियसली ना, यही शो होगा। अभी कंट्रोल एंटर प्रेस करता हूँ, आपको शो हो जाएगा। एंड आप देख सकते हो फिफ्थ पेज पर ये लोगो शो हो रहा है। अभी कंट्रोल एंटर करूँगा सिक्स पेज आएगा मतलब इवन पेज उस पर आएगा, आपको पता देव अकेडमी क्योंकि इवन पेज है वो। राइट आई होप आप समझ चुके होंगे कि कैसे डिफरेंट लगा सकते हैं लोग। तो ये तो हो गया कैसे हम फ़र्स्ट पेज लगाकर पहले फ़र्स्ट पेज पर डिफरेंट लोगों को डिफरेंट हेडर लगा सकते हैं, बाकी पर डिफरेंट और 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 इवन पेजेस में कैसे डिफरेंट लगा सकते हैं हम हेडर और फुटर को। बट अगर आपको ऐसा नहीं चाहिए, आप चाहते हो अपने हिसाब से मतलब आपको चाहिए पहले वाले पेज पे डिफरेंट चाहिए, दूसरे पेज दूसरे और तीसरे पेज पे डिफरेंट लोगो चाहिए डिफरेंट डिज़ाइन चाहिए हेडर चाहिए एंड तीसरे चौथे पेज पे अलग चाहिए, बाकी पेज पे अपने हिसाब से लगाना है। तो ऐसा कर सकते हो, ऐसा नहीं कि आपको बस इन दो ही ऑप्शन पर लिमिटेड रहना है कि बस पहले पेज पे डिफरेंट लगाना है या ऑर्डर नहीं नहीं, अपने हिसाब से भी काम कर सकते हो। उसके लिए आपको उसको समझाने के लिए ऐसे करते हैं, एक न्यू फ़ाइल ले लेता हूँ मैं कंट्रोल एन करके। वहाँ पर ऐसे करते हैं कुछ, हम रैंडम टेक्स्ट लिख लेते हैं। यहाँ पर हम कुछ रैंडम टेक्स्ट लिख लेते हैं R A N D formula लगाकर रैंड का। ये अगर आपको फॉर्मूला नहीं पता है क्यों मैं लगा रहा हूँ इसलिए कि अगर आपको रैंडम कोई सैंपल टेक्स्ट लेना है, आप इस फॉर्मूले की हेल्प ले सकते हो। तो यहाँ पर जो ब्रैकेट में ना कुछ चीज़ें लिखूंगा, आप ध्यान रखना, अभी काम सकती है। यहाँ पर मैं लिखूंगा twenty comma six. Twenty comma six का क्या मतलब है? ट्वेंटी है नंबर ऑफ़ पैराग्राफ्स, सिक्स है number of sentences in each paragraph. जो अपना लेफ्ट हैंड साइड है कोमा के जो नंबर डिजिट्स हैं वो बताएंगे हमें कितने पैराग्राफ्स बनेंगे रैंडम, और जो कोमा के राइट साइड चीज़ है नंबर है वो बताएगा कितने हर एक जो पैराग्राफ बनेगा उसमें कितने सेंटेंस होंगे। तो रैंड फॉर्मूला लगा लिया, नंबर ऑफ पैराग्राफ मेंशन कर दिया रैंडम कितने बनेंगे और कितने उनमें सेंटेंसेस होंगे। उसके बाद क्या करेंगे, लास्ट में कर्सर रखें, एंटर प्रेस करेंगे एंड आप देख सकते हो हमारा जो रैंडम टेक्स्ट आ गए। अब टोटल पेजेस हमारे पास कितने हैं, थ्री। ऐसे करते हैं हम पूरे कंटेंट को कंट्रोल ए प्रेस करके कॉपी कर लेते हैं। यहाँ पर भी क्लिक कर सकते हैं, कंट्रोल सी प्रेस कर देते हैं। ये मैं शॉर्टकट्स बताए हुए हैं पहले भी। एंड लास्ट में जाकर कहीं पर भी जहाँ पर हमें ये कंटेंट को पेस्ट करना है वहाँ पर कर्सर रख के पेस्ट पर क्लिक कर देते हैं या कंट्रोल वी प्रेस कर देते हैं। एंड आप देख सकते हो फिर से वो कंटेंट कॉपी हो गया, अब पेज छः बन गए। इतना काफ़ी छः पेजेस इनफ है हमारे लिए समझने के लिए काम। अब हम क्या चाहते हैं, सिचुएशन ऐसी है, मैं थोड़ा जूम आउट कर देता हूँ। आप चाहते हो कि जो पहला पेज पे जो हेडर है और दूसरे पेज पे वो सेम रहे, तीसरे पर डिफरेंट हो, इस पर एक और इन दो पेजेस है फोर्थ और फिफ्थ, इन पर लग, लगा हो कोई डिज़ाइन हेडर यहाँ पर हो सेम ही, यहाँ पर बाकियों से डिफरेंट हो और यहाँ पर अलग, मतलब टोटल कितने लगेंगे, चार। आप इसे ऐसे देख सकते हो जैसे ये छः कमरे हैं एक ही घर में, एक ही घर है सारा। यहाँ पे जो काम होता है वो सभी बाकियों में भी शो होता है, राइट, एक ही घर है। हम क्या करेंगे, छः कमरों को चार घरों में डिवाइड करेंगे। पहला दूसरा कमरा एक घर में, तीसरा कमरा उसका अलग घर बनेगा, दो घर हो गए। तीसरे चौथे घर को तीसरा, तीसरे चौथे कमरे को तीसरा घर, एंड लास्ट जो कमरा है सिक्स्थ उसको अलग घर, टोटल चार। यहाँ से पहला दूसरा घर, तीसरा घर, चौथा घर। तो क्या करेंगे हम यहाँ पर सेक्शन ब्रेक की हेल्प लेंगे, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए समझना, अगर आपको इनको डिवाइड करना है अलग अलग घरों में अलग अलग एरिया अलग अलग इनको सेपरेट करना है ओके हेडर फुटर लगाने के लिए। तो जूम थोड़ा जूम इन कर लेते तो जो सेक्शन ब्रेक अगर आपको लगाना है, उसके लिए आपको जाना है लेआउट टैब पर पेज सेटअप पर जाकर ब्रेक्स ऑप्शन दिखेगा ब्रेक्स पर क्लिक करना है। सेक्शन ब्रेक वाले ये वाले यहाँ पर जाकर नेक्स्ट पेज पर क्लिक करना है। अभी नहीं करना, जहाँ पर आप लगाना चाहते हो सेक्शन जिस, जिन पेजेस के बाद लगाना चाहते हो। मैंने बताया था हमें पहले दूसरे पेज पर सेम ही कंटेंट चाहिए तो हम इनको नहीं छेड़ेंगे। हम दूसरे पेज के लास्ट पर जाकर क्लिक करेंगे कर्सर और उसके आगे वाले पेज जो है उसको डिफरेंट सेक्शन में डिवाइड करेंगे। कैसे? मैंने बताया था page setup breaks layout tab पे होना चाहिए आपको। Layout tab page setup breaks then next page आप बोलोगे कुछ ज़्यादा तो हुआ नहीं हलचल नहीं, बस थोड़ा सा यहाँ पर ही तो आए हम। नहीं, अगर हम अभी हेडर पर क्लिक करें, अब देखोगे पहले दो पेजेस पर क्या शो हो रहा है? सेक्शन वन और अगले पेजेस पर सेक्शन टू ये सभी अगले जो पेजेस है। हमने अभी घर को बनाना मतलब डिवाइड करना शुरू कर दिया। पहले दो को कर दिया, फिर मैंने बोला था थर्ड पेज को डिफरेंट घर देंगे और चौथे पेज को डिफरेंट देंगे, चौथे और फिफ्थ को। तो क्या करेंगे, थर्ड पेज के बाद कर्सर को क्लिक करेंगे, इसको डिफरेंट रखना ना, इसके आगे वाले पेजेस को हमने सेपरेट करना है। उसके लिए फिर अगेन थर्ड पेज पर जाकर लास्ट में कर्सर रखेंगे, लेआउट टैब पर जाकर page setup breaks next page पर क्लिक करेंगे एंड आप देखोगे अब जो फोर्थ पेज है ये वाला, ये फर्स्ट है, सेकंड, इस पर एक अलग घर बन गया है, इसका अलग सेक्शन, सेकंड का सॉरी थर्ड पेज का अलग सेक्शन, अलग घर बन गया, दो घर बन गए, और इसके आगे वाले का अलग घर बन गया सेक्शन थ्री। वैसे ही हमें क्या करना था, फोर्थ पेज और फिफ्थ पेज का तो सेक्शन सेम ही रखेंगे, एक ही घर रखना है। सिक्स को डिफरेंट करना था, उसके लिए क्या करेंगे, फिफ्थ पेज के लास्ट में जाएंगे अगेन, वहाँ पर जाकर लेआउट टैब पर पेज सेटअप ब्रेक पर जाकर नेक्स्ट पेज पर क्लिक करेंगे एंड जो लास्ट पेज है वो अभी अगर देखेंगे तो हम वो सेक्शन फोर में डिवाइड हो गया। आप देखो जूम आउट करते हैं, पहला दूसरा एक घर section one, third page section two, fourth fifth page section three and last जो पेज है सेक्शन फोर। इसका क्या फ़ायदा हुआ, अब ये अलग अलग घर मानेगा MS Word हमारा। अब क्या होगा कि हम क्या करेंगे, इन पर अब डिफरेंट हेडर लगाएंगे। हम ऐसे करते हैं, मैं लिख ही देता हूँ यहाँ पर, पहले हेडर पर जाता हूँ, यहाँ पर जाकर लिख देते हैं हेडर वन। ओके, इसको क्या करते हैं, सिलेक्ट करते हैं, इसका साइज जो है बढ़ा देते हैं, सेंटर में कर देते हैं, इसको रेड कर देते हैं कलर, और थोड़ा साइज बढ़ा देते हैं, नहीं थोड़ा कम ही कर देते हैं, नहीं तो कंटेंट बाहर चला जाएगा हमारे पेज से। हाँ अब ठीक है, अब आप देख सकते हो सभी पर सेम हेडर शो हो रहा है। अब आप बोलोगे सर आपने फिर इतना झमेला ही क्यों किया, सभी पे तो सेम हेडर शो हो रहा है जो बाय डिफॉल्ट होता ही है। नहीं, हमने एक चीज़ अभी नहीं की है, वो है लिंक टू प्रीवियस हमें हटाना था। उसका मतलब हेडर फुटर टैब पर जाकर हमने जो सेक्शन टू था ना उस पर लिंक टू प्रीवियस लगा हुआ, मतलब जो पहले इसके जो काम आ रहा है, जो भी पहले इस पर पेजेस सेक्शन आ रहे हैं उन पर जो कंटेंट है वो सेम इस पर रेप्लिकेट हो रहा है, तो हम लिंक टू प्रीवियस हटा देंगे।
अब अगर देखो, मैं यहाँ पर जाकर सेक्शन टू पर लिंक टू प्रीवियस मैंने हटा दिया, इसका मतलब पिछले वाले जो कंटेंट है उससे कोई लिंक नहीं है इसका। अब देखो हेडर वन सिर्फ़ इन पे शो हो रहा है पहले दो पेजेस पे, क्योंकि ये सेक्शन वन है, इन पे तो काम सेम ही रहेगा, ये सेम कर रहा है। अब ये हेडर टू बन गया। वैसे ही हम क्या करते हैं, सेक्शन थ्री पर जाकर भी लिंक टू प्रीवियस हटा लेते हैं और सेक्शन फोर पर जाकर भी लिंक टू प्रीवियस हटा लेते हैं। अब सेक्शन थ्री पर जाकर लिखेंगे हम हेडर थ्री और सेक्शन फोर पर जाकर लिखेंगे हेडर फोर। आप देखो आपका जो हेडर है बिल्कुल डिफरेंट है सब, जिन जिन पर आपने सेक्शन लगाया था। सेक्शन वन, सेक्शन टू, मतलब दूसरा घर, तीसरा घर एंड चौथा घर, जिसमें मैं शुरू में बात की थी। वैसे ही अगर आप चाहो तो अगले जो पेज है, अगर मैं कंट्रोल एंटर प्रेस करूँ, ये पेज नंबर है सेवन, इसको अलग सेक्शन, इसमें डिफरेंट लोगो देना है, जिस पर है वो नहीं दिखाना है। तो क्या करो, सबसे जिस भी पेज पर आपको डिफरेंट सेक्शन लगाना है उसे पहले वाले पेज, मतलब पेज सिक्स, क्योंकि यहाँ पर लगाना जाता है ना डिफरेंट सेक्शन, उस पर जाकर लास्ट में, सबसे लास्ट में कर्सर रख के फिर अगेन लेआउट टैब पर जाओ, पेज सेटअप, ब्रेक्स, वहाँ पर नेक्स्ट पेज क्लिक करो एंड जो आपका पेज सिक्स था, हाँ, उस पर अगला एक सेक्शन बन गया। अगर आप इस पर क्लिक करें तो देख सकते हो सेक्शन फाइव क्रिएट हो गया। यहाँ पर इससे जो अगला पेज था वहाँ पर सेक्शन फाइव क्रिएट हो गया इन पर अगले पेजेस पर। अब क्या करो, इस पर लिंक टू प्रीवियस हटा दो एंड ये सेक्शन फाइव है। अब इस पर क्या करेंगे, लिख देंगे हेडर फाइव। अब ये देखो पिछला वाला और इस पे वाला डिफरेंट है, क्यों? हमने लिंक टू प्रीवियस कर दिया तो लिंक टू प्रीवियस हटा दिया और इसको डिफरेंट सेक्शन में रखा। ये सेक्शन फाइव है, ये सेक्शन फोर है। सो आई होप आप समझ चुके होंगे कैसे आप किसी आप अपने MS Word में कैसे डिफरेंट डिफरेंट पेजेस पर डिफरेंट डिफरेंट हेडर और फोटो लगा सकते हो। फोटो मैंने एग्जांपल नहीं दिया, बट प्रोसीजर मैंने बता दिया आपको, सेम ही होगा अगर आप करोगे तो। आई होप आप समझ चुके होंगे कैसे हेडर फोटो को लगाया जाता है डिफरेंट पेजेस पर, डिफरेंट हेडर्स को, फोटोज को लगा सकते हैं। तो let me know your thoughts about it in the comments. So that was all about this topic, how to insert different header and footer in MS Word, कैसे हम किसी डिफरेंट पेजेस पर डिफरेंट डिफरेंट हेडर और फुटर लगा सकते। तो ये लास्ट वीडियो था इस सीरीज़ का, पार्ट सिक्स लास्ट वीडियो था। बिफोर आई गो, जाने से पहले एक चीज़ मैं बताना चाहता हूँ कि कई बार क्वेश्चन आता है, कई बार मुझसे क्वेश्चन पुट किया गया in real life when I am teaching MS Word, या मेरे माइंड में भी आया था एक क्वेश्चन कि जो हेडर जो होता है, हमें जब हम हेडर से बाहर आए थे काफ़ी फेड दिखता है। इसे कुछ मतलब लाइक अगर हम यहाँ पे कोई टेक्स्ट लिखें for example A B C, right, अगर हम बाहर आएँ तो ये काफ़ी फेड हो गया है। तो ऐसा तो नहीं होगा कि कहीं प्रिंट करने पर ऐसी फेड निकलेगा, इसमें कोई गड़बड़ तो नहीं हो रही है, कोई गड़बड़ तो नहीं मेरे, तो ऐसा कुछ नहीं है, कोई गड़बड़ नहीं है। It just कि MS Word आपको ये आपके जब हेडर से बाहर आए थे इसको जानबूझकर फेड कर देता है। लाइक अभी इसका कलर जो सारा हेडर का थोड़ा सा फेड हो गया है, ट्रांसपेरेंसी कम हो गई है, या आप कह सकते हैं थोड़ा फेड हो गया है इसका कलर, क्योंकि इससे आपको जब आप बाहर हो आपको कंटेंट जिस पर आप वर्क कर रहे हो उसमें डिफ्रेंशिएट करना आसान होता है। तो अगर हम अगर अगर मैं आपको डबल क्लिक करके अभी हेडर में जाऊँ तो आप देखोगे जो बाहर का कंटेंट है, मतलब मेन बॉडी का कंटेंट है, वो फेड हो गया है। क्यों? इससे मुझे अब पता लग जाएगा कि मैं किस पर वर्क कर रहा हूँ। अगर मैं बाहर आ जाऊँगा देखोगे हेडर अब थोड़ा सा हाइड हो गया है, थोड़ा सा फेड हो गया और बाहर वाला कंटेंट क्लियर दिख रहा है। पर डोंट वरी, जब आप इसको प्रिंट करोगे तब ऐसा कुछ नहीं होगा। जब प्रिंट करोगे इसका जैसे था आपने इसमें जिस तरह से जिस कलर में टेक्स्ट लिखा था एक्चुअली वैसे ही बिल्कुल एग्जैक्टली प्रिंट होगा। अगर मैं अभी कंट्रोल पी करके प्रिंट प्रीव्यू निकालूँ, आपको दिखाऊँ, मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो जो इसका प्रिंट है वो एग्जैक्टली वैसा ही निकलेगा जैसा हमने इसके अंदर हेडर में लिखा हुआ है, जैसा हमने कोई लोगो या जो भी इंफॉर्मेशन दी है। बस जो बाहर आप जब काम कर रहे होते हो, अब एडिटिंग कर रहे हो, वर्क कर रहे हो उस पर फाइल पर, तब थोड़ा फेड दिखता है, बट उसमें कंफ्यूज नहीं होना है। ओके, इस ये सब इसलिए सिर्फ इसलिए है ताकि आपको आपके लिए ईजी हो जाए डिफ्रेंशिएट करने में कि आप कौन से कंटेंट पे काम कर रहे हो या किस पार्ट पर काम कर रहे हो। अगर आप मेन बॉडी पे काम कर रहे हो तो वो पूरा क्लियर दिखेगा, अगर आप हेडर या फिर फुटर पे काम कर रहे हो वो क्लियर दिखेगा। पर जब आप बाहर आ जाओगे, जब आप बाहर आ जाओगे आप देख सकते हो फुटर थोड़ा अब फेड हो गया और हेडर फेड हो गया। इससे आपको पता लग जाएगा आप किस पे काम कर रहे हो। So that was this was last part of series on how to insert header and footer in MS Word. अगर कोई आपके माइंड में कोई ऐसी टॉपिक है या जो आपको लगता है मैंने अभी तक क्लियर नहीं किया है, अभी तक मैं उस पर नहीं बताया, तो please let me know about that in comments and I will make, मैं उस पर एक कोई वीडियो बनाऊंगा आगे भी और उस पर डाल दूंगा अगर कोई लग रहा है कोई चीज़ इसमें मिसिंग थी। So that was all about this video. So thank you everyone, take care of yourself and your loved ones, and all set, bye.